आज हम लोग चर्चा करेंगे उस विषय पर जिस विषय को लेकर स्टूडेंट और गार्जियन के स्तर पर ढेर सारी भ्रांतियां हैं। चूंकि ऐसे ढेर सारे प्रश्न आते रहते हैं इंक्वायरीज में, गार्जियन और स्टूडेंट दोनों ये पूछते हैं भाई कि हमारा बच्चा टेंथ कर गया, अभी से चाहते हैं कि वो सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी करे, आपके यहाँ इसकी क्या व्यवस्था है। कुछ स्टूडेंट भी फोन करता है, सर मेरा ट्वेल्थ में हो गया है, मैं ट्वेल्थ पास कर गया हूं, अब मैं चाहता हूं कि इस एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर। चलिए वो तो सही सोच रहा है। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट और गार्जियन हैं जो ये पूछते हैं भाई कि एलेवेंथ में हमारा बच्चा है, चाहते हैं कि अभी से सिविल सर्विसेज की तैयारी करें, करवाएं। ये क्या उचित है कि टेंथ क्लास से, एलेवेंथ क्लास से या ट्वेल्थ में एडमिशन लिया और सोचना शुरू कर दिए? क्या जरूरी है कि सिविल सर्विसेज की तैयारी वहीं से शुरू किया जाए? इस भ्रांति का रीजन भी है। इस भ्रांति का रीजन है कि चूंकि दिमाग में एक बात तो घर कर गई है भाई कि इंडिया का सबसे टफेस्ट एग्जामिनेशन है और इस एग्जामिनेशन में निकालने के लिए पहले से ही पृष्ठभूमि का निर्माण हो जाना चाहिए और पहले से ही अगर सतत अध्ययन किया जाए तो सिविल सर्विसेज निकाला जा सकता है। यूट्यूब पे कई ऐसे महानुभाव भी इस बात का जिक्र कर देते हैं कि भाई आठवां नौवां से ही तैयारी शुरू करवा दिया जाए। लेकिन सही मायने में देखा जाए तो सिविल सर्विसेज जो है ये इसको मैच्योरिटी के स्तर पे देखिए, इस एग्जामिनेशन को मैच्योरिटी के स्तर पे देखने की जरूरत है। चूंकि ऐसे एग्जामिनेशन जो भी हो रहे हैं, सिविल सर्विसेज हो या पीसीएस हो, एग्जामिनेशन तीन स्तर पे होता है, पीटी, मेंस और इंटरव्यू, है ना। जब आप पीटी के स्तर पे तैयारी करते हैं तो आप विषय वस्तु का समग्र अध्ययन करते हैं, जिसमें ट्रेडिशनल सब्जेक्ट के साथ साथ करंट इशू भी ऐड होता है। तो वहां पे चूंकि एग्जामिनेशन जो होता है वो मतलब कि रिटर्न नहीं होता है, वहां आपके पास विकल्प होता है, ओएमआर सीट होता है, आप टिक मारते हैं, आंसर बनाते हैं, लेकिन समग्र अध्ययन की जरूरत पड़ती है। सिविल सर्विसेज में क्वेश्चन का स्तर भी कंसेप्चुअल होता है, यानी विषय वस्तु को समझने के लिए मैच्योरिटी की भी आवश्यकता पड़ती है। जब वही बच्चा मेंस दे रहा होता है तो मेंस का क्वेश्चन क्या होता है, डिस्क्रिप्टिव होता है और डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखना होता है, यानी आपकी लेखन शैली भी बेहतर होनी चाहिए। आप अपने भाव को कैसे बेहतर शब्द में, बेहतर सेंटेंस में प्रेजेंट करेंगे, इसकी भी जरूरत होती है। जब वही स्टूडेंट इंटरव्यू देता है तो फिर क्या होता है, वहां पे उसे बेहतर बोलना पड़ता है, यानी आप अपने विचार का प्रस्तुतिकरण कैसे करते हैं आपको खुद प्रेजेंट होकर करना पड़ता है। तो तीनों स्तर का डिमांड अगर देखें तो ये मैच्योरिटी का डिमांड करता है। तो वैसे स्टूडेंट जिसमें पढ़ने की क्षमता है, पढ़ने की आदत है, सतत विषय वस्तु से जुड़ा रहा है, और उसका लक्ष्य सिविल सर्विसेज है, तो एक मैच्योरिटी के साथ अगर वो तैयारी करता है तो वैसी स्थिति में क्या करता है, अपने आप को सफल करता है सिविल सर्विसेज में। इसलिए नहीं करता है कि वो पिछले सात साल से तैयारी कर रहा है कि आठ साल से तैयारी कर रहा है और किस चीज की तैयारी कर रहा है। वो टेंथ क्लास में टेंथ के सिलेबस को ईमानदारी से पढ़ता है, विषय वस्तु को समझता है, प्रैक्टिस करता है, लिखने की प्रैक्टिस करता है, डिबेट में, सेमिनार में बोलने की प्रैक्टिस करता है। ठीक उसी प्रकार इलेवेंथ, टेंथ मतलब ट्वेल्थ में चाहे जो भी सब्जेक्ट रहा हो, उस विषय को ईमानदारी से पढ़ने की आदत है, बेहतर करने की अगर आदत है, तो जाहिर सी बात है कि आगे जब वो मतलब कि ग्रेजुएट में आएगा तो ये आदत ही काउंट करता है, यही आदत आगे सपोर्ट करता है। तो आप जब ग्रेजुएशन में आकर तैयारी शुरू करते हैं तब तक आपका दिमाग भी मैच्योर्ड हो चुका होता है, विषय वस्तु को समझने की क्षमता बढ़ जाती है, साथ ही साथ आपको यह पता चलता है कि किसी इवेंट का क्या सकारात्मक पक्ष है, क्या नकारात्मक पक्ष है, आप उस पर अपना क्या विजन दे सकते हैं, आप क्या विचार दे सकते हैं, आप में विचार निर्मित करने की क्षमता बढ़ जाती है। तो वैसी स्थिति में आप सिविल सर्विस निकालते हो। इसका मतलब है कि मैच्योरिटी के बाद ही अगर तैयारी किया जाए तो ये द बेस्ट तैयारी करने का टाइम है। यानी आप ग्रेजुएशन में अगर आते हैं, पार्ट वन में एडमिशन लेते हैं, उस वक्त से आप तैयारी शुरू कर सकते हैं। हाँ, माइंडसेट तैयार अगर करना है तो हो सकता है कि आप टेंथ से माइंडसेट को तैयार कर लें, इलेवेंथ से माइंडसेट को तैयार कर लें, भाई कि आगे हमको सिविल सर्विसेज देना है। और अगर ये माइंडसेट है कि हमको सिविल सर्विसेज देना है तो सिर्फ यही कोशिश करनी है कि जिस विषय वस्तु को हमें पढ़ना है, जो हमारा सिलेबस है, उसको ईमानदारी से पढ़ें और साथ ही साथ पेपर और न्यूज के संपर्क में रहें। यानी current event, national issue, international issue इत्यादि की समझ हो, उसके बारे में चर्चाएं हो, बात करें, बस ये जरूरी है। ऐसा नहीं कि सिविल सर्विसेज के सिलेबस के हिसाब से हम पढ़ना शुरू कर दें, नहीं। आप टेंथ में जो पढ़ रहे हैं, जो आपका सिलेबस है, ईमानदारी से पढ़िए। ट्वेल्थ में आपका साइंस है, आर्ट्स है, कॉमर्स है, जो भी है, ईमानदारी से पढ़िए उसको, वहां पे अच्छा कीजिए, वहां बेहतर परफॉर्म कीजिए। और साथ ही साथ ये जरूर कोशिश कीजिए कि अगर आगे आपका लक्ष्य सिविल सर्विसेज का है, पीसीएस का है, तो न्यूज़पेपर और न्यूज के संपर्क में रहिए, नेशनल इंटरनेशनल इशू के संपर्क में रहिए, जानने की कोशिश कीजिए क्या है, इसका क्या व्यवहारिक पक्ष है, यही सफिशियंट है। इसका मतलब स्पष्ट है कि अगर आप तैयारी शुरू करना चाहते हैं तो माइंडसेट आप टेंथ में भी तैयार कर सकते हैं, ट्वेल्थ में भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअली सिविल सर्विसेज की तैयारी अगर प्रारंभ करनी है तो जब आप ग्रेजुएशन में आते हैं उस वक्त से आप तैयारी प्रारंभ कर सकते हैं। ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, अगर देखा जाए तो कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो लंबे समय से मेहनत कर रहे हैं, सफलता नहीं मिलती है। कई स्टूडेंट पूछते भी हैं कि हम तैयारी कैसे करें, हमारी तैयारी कैसे होनी चाहिए, क्या करना चाहिए हमको। तो एक सामान्य चीज आपने कभी गौर करके देखा होगा, क्योंकि बचपन से हमारी आदत रूटीन की पड़ी होती है। जब स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं उनका एक रूटीन होता है, उनका एक होमवर्क होता है। और आज अगर देखें, सरकारी स्कूल को छोड़ दें तो प्राइवेट स्कूल में तो लगता है कि बच्चों से ज्यादा कहीं गार्जियन पे प्रेशर होता है होमवर्क करवाने का और बच्चों का केयर करने का। तो एक होमवर्क करवाने का जो एक दायित्व तो गार्जियन का होता है, तो गार्जियन स्टूडेंट के पीछे लगा हुआ है, वो रूटीन को फॉलो कर लेता है। नहीं, सरकारी स्कूल में थोड़ी ये प्रवृत्ति कम है, गार्जियन पे इस प्रकार का प्रेशर नहीं है। लेकिन अब लगता है गार्जियन के स्तर पे भी अवेयरनेस है, वो लोग जागरूक हैं, वो लोग भी दबाव डालते हैं टीचर पे, स्टूडेंट पे, भाई की टाइम पे मतलब कि अपने कोर्स को पूरा करो, या फिर क्या कहता है हमारा बच्चा पढ़ने में कैसा है। नहीं, हम लोगों के टाइम में तो स्कूल में गार्जियन जाकर कहता था भाई मेरा बच्चा कैसे कर रहा है, जरूर इसको पीटा कीजिए, ये बहुत अच्छा नहीं कर रहा है। तो एक डर होता था, एक प्रेशर होता था, हम रूटीन फॉलो करते थे, होमवर्क करते थे। लेकिन आप सोचिए कि घर से निकल गए, बाहर आ गए, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करनी है, तो कोई गार्जियन का प्रेशर भी नहीं है, कोई डर भी नहीं है। सिनेमा हॉल में भी बैठ के आराम से हम लोग बोल लेते हैं, क्या कोचिंग क्लास में बैठे हुए हैं, बाद में फोन करेंगे, है ना। तो यहां पे मतलब कि हमारे ऊपर कोई प्रेशर, कोई दबाव नहीं है, बिल्कुल मुक्त हैं। तो वैसी स्थिति में अगर आप रूटीन बनाकर पढ़ते हैं कि भाई सुबह से शाम तक का बड़ा उदार तरीके से एकदम रूटीन बना लिए, एक एक मिनट का बारह घंटा चौदह घंटा का रूटीन बना लिए कि कल से ये हम फॉलो करेंगे, इस टाइम में ज्योग्राफी पढ़ेंगे, इस टाइम में हिस्ट्री पढ़ेंगे, इस टाइम में साइंस पढ़ेंगे, इस टाइम में करंट पढ़ेंगे, जो कभी पूरा नहीं होता है। आप कभी भी गौर करके देखिए, आप में से शायद सबों ने यह काम किया है, रूटीन बनाकर टेबल के किनारे चिपका दिए कि भाई ये पूरा करना है। लेकिन कोई भी अगर बाधा हुई, चूंकि आप घड़ी की तरह तो चल नहीं सकते, ऐसा नहीं कि बैटरी लगा दी एकदम सिस्टमाइज हो गया। सर्दी खांसी जुकाम हो सकता है, कोई मित्र हो आ सकता है, आज सिनेमा देखने का मूड हो सकता है, तो आज का रूटीन फॉलो नहीं होगा। तो वैसी स्थिति में हम क्या करते हैं, आप क्या करते हैं, कल से रूटीन फॉलो करेंगे। अब आप सोचिए कि आज आप एक छोटा सा हर्डल आया तो आपने रूटीन को पूरा करने के लिए एक्स्ट्रा टाइम नहीं दिया, बल्कि क्या हुआ, कल से रूटीन पूरा करेंगे। क्या कल ऐसा नहीं होगा? कल भी ऐसा ही होगा, कल ऐसा होगा, फिर क्या कल से रूटीन पूरा करेंगे। ऐसे कई स्टूडेंट होंगे जो तैयारी कर रहे हैं पांच साल आठ साल से, इसी प्रकार रूटीन बन रहा है और दिमाग में एक ही बात आता है, कल से रूटीन पूरा करेंगे। इसका मतलब है रूटीन बनाकर पढ़ाई नहीं की जा सकती है। आप अगर रूटीन बनाकर फॉलो कर रहे हैं कि हम पढ़ाई कर लेंगे, कभी संभव नहीं है। तब है कि पढ़ना कैसे चाहिए। मैं अक्सर स्टूडेंट को बोलता हूं कि आपको पढ़ना नहीं आता है, अगर पढ़ना आ जाएगा तो सफलता तो मिलेगी ही मिलेगी, जक मार के मिलेगी।
तो फिर पढ़े कैसे? तब पढ़ने के लिए है कि ब्रेन को एक टारगेट दीजिए। आप ऐसे सोचिए कि आप कभी भी घर पे बैठ के, क्या ऐसा कभी हुआ है जब ग्रेजुएशन का एग्जाम दे रहे थे या ग्रेजुएशन का एग्जाम देना हो तो आप बैठ के एकदम पांच क्वेश्चन पे आपने एक बार में प्रैक्टिस किया हो और तीन घंटे में पांच क्वेश्चन के आंसर को लिखा हो? ऐसा कभी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि हम घर पे बैठ के नोट्स बनाते हैं, हम खूब रच रच के आंसर बनाते हैं, एक एक क्वेश्चन को बनाते हैं, पांच पांच घंटा चार चार घंटा टाइम देते हैं। लेकिन वही बंदा जब एग्जामिनेशन हॉल में होता है वो तीन घंटे में तीस पेज पैंतीस पेज लिख के निकलता है। आखिर क्यों, क्या वजह है कि हम रूम में यह काम नहीं कर पाते हैं? हम एक क्वेश्चन पे जितना टाइम देते हैं उतने टाइम में एग्जामिनेशन हॉल में हम पांच क्वेश्चन लिखते हैं, तीस पैंतीस पेज लिख के निकलते हैं। आखिर वजह क्या है? वजह एक ही है कि एग्जामिनेशन हॉल में दिमाग को यह टारगेट मिला कि आपको पांच क्वेश्चन तीन घंटे में करना है, और यह दिमाग शुरू से ही तैयार है तीन घंटे में पांच क्वेश्चन करने के लिए। इसका मतलब है कि ब्रेन को आप टारगेट दीजिए। जब भी आप पढ़ाई कीजिए, जब भी आप अपना ब्लूप्रिंट बनाइए, रूटीन नहीं ब्लूप्रिंट बनाइए कि कल भाई हमें दिन भर में सुबह दोपहर शाम और रात को पढ़ना है चार शिफ्ट में। अगर चार शिफ्ट में अगर हमको डेढ़ डेढ़ घंटा भी पढ़ना है तो डेढ़ घंटा का एक टारगेट दीजिए ब्रेन को कि भाई डेढ़ घंटा में तुमको इतिहास का ये टॉपिक करना है, डेढ़ घंटा में करंट का हमें ये टॉपिक करना है। और तब अपने कंटेंट्स के साथ, क्वेश्चन बैंक के साथ, कॉपी और कलम के साथ बैठिए, पढ़िए और लिखिए। चूंकि मेंस में आपका प्रतिनिधित्व तो आप नहीं करते, आपकी कॉपी करती है। और लिखने के क्रम में क्या होता है कि जब आप लिखते हैं, उस क्वेश्चन का फॉर्मेटिंग करते हैं, उसको एक स्ट्रक्चर के रूप में ढालते हैं, बड़े नोट्स को छोटा करते हैं, धीरे धीरे क्या होता है, पूरा का पूरा कंटेंट्स आपके दिमाग में होता है। आप में विस्तार देने की भी क्षमता बढ़ती है और आप में उसे चीज को संक्षिप्त करने की भी क्षमता बढ़ जाती है। यह तब होता है जब नॉलेज के स्तर पे आप पिक पर होते हैं। कहने का मतलब है कि तमाम चीजों के बारे में बहुत बेहतर जब जानकारी होती है तभी आप ऐसा कर पाते हैं कि आप उसको बड़ा भी करते हैं, आप उसको छोटा भी करते हैं। ठीक है, यह जरूरी होता है। तो पढ़ने का तरीका यही सबसे बेहतर है कि आप ब्लूप्रिंट बनाइए। एक बार में नहीं सोचिए कि आठ घंटा रात में जग के पूरी तरह पढ़ना है, दो बजे रात तक हम जगे रहेंगे, तीन बजे रात तक जगे रहेंगे। अगर आपके हैबिट में शामिल है, मैं मना करने वाला कौन होता हूं, लेकिन the best पढ़ने का तरीका यही है कि इसको शिफ्ट में पढ़ा जाए, चार शिफ्ट पांच शिफ्ट में अगर पढ़ा जाए, आपका मेमोरी पावर बेहतर होता है, आपके हेल्थ पे कोई एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं होता, आपके ब्रेन पे कोई एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं होता है। और आप सामान्य खाली पढ़ाई ही तो नहीं करना है, इंटरटेनमेंट भी करना है, दोस्तों से भी मिलना है, सिनेमा भी देखना है, स्कूल कॉलेज भी जाना है, नहीं, और साथ ही साथ तैयारी भी करनी है। तो वैसी स्थिति में अगर आप शिफ्ट में तैयारी करते हैं, अगर डेढ़ डेढ़ घंटे का आपने अगर चार या पांच शिफ्ट बना लिया, और वैसी स्थिति में ब्लूप्रिंट के हिसाब से अगर आपने ब्रेन को यह टारगेट देके तैयारी शुरू कर दिया कि नहीं भाई डेढ़ घंटे में इसको पूरा करना है, जाहिर सी बात है कि आप सप्ताह में पांच दिन पढ़ेंगे तो ढेर सारा टॉपिक होगा।
और दो दिन शनिवार रविवार उसको रिवाइज करने के लिए भी बचेगा। और ये जरूरी होता है कि पढ़े हुए चीज को अगर आप दो से तीन बार रिवाइज करते हैं, उसको लिखते हैं, उससे जुड़े हुए क्वेश्चन के आंसर को प्रेजेंट करते हैं, वो टॉपिक आपका अपना हो जाता है। इसी को आप क्या कहते हैं, रिजल्ट ओरिएंटेड पढ़ाई करना। ठीक है, तो ये अगर पढ़ने का तरीका है तो ना थकावट होगी और साथ ही साथ पढ़ाई आपके लिए उबाऊ भी नहीं होगा और आपको ये लगेगा कि आप एक निश्चित समय सीमा में एक बहुत बड़े एरिया को आपने कवर किया, आप सफलता के करीब होते हैं। लेकिन वही जब रूटीन बना के पढ़ते हैं तब फिर क्या होता है, आप बिल्कुल कल पर टालने की आदत पड़ जाती है और आप टालते रहते, धीरे धीरे आदत पड़ जाती है और आदत तो कभी जाती नहीं। नहीं, अब हैबिट से एच निकालिए तो बिट बचेगा ही बचेगा, हैबिट बचेगा, बुराई बचेगी। और हैबिट से ए निकालिए तो बिट बचेगा, थोड़ी सी बुराई फिर बचेगी। और बिट में से बी निकाल दीजिए, इट रहेगा ही रहेगा। तो फिर ऐसी आदत को डाले क्यों? इस आदत को डालने में कौन सी होशियारी लगी हुई है? मूर्खता ही तो लगी हुई है। इसलिए कुछ ऐसे चीजों को फॉलो कीजिए कि आगे वो आपको तरक्की दे, रोज आप कुछ पॉजिटिव करें, ये ज्यादा जरूरी है। इसलिए पढ़ने के तरीके को एकदम बदलिए और कोशिश कीजिए कि हम जिस चीज को पढ़ें, हम रिवीजन के लिए भी उसके लिए टाइम निकालें। इसी रूप में आप दिन को फिक्स कीजिए और ब्लूप्रिंट को उसी रूप में बनाइए। शाम में जो ब्लूप्रिंट बने तो यह हर हाल में कोशिश कीजिए कि नेक्स्ट डे हमको उसको पूरा करना है। उसके लिए कोई टाइम का रूटीन नहीं बनाइए, जब टाइम मिलेगा उस शिफ्ट में हम उसको पूरा कर लेंगे। तो रेगुलर अगर आप तीन चार टॉपिक पे भी अगर ब्लूप्रिंट बना के अगर आप काम लगातार कर रहे हैं, सप्ताह में पांच दिन का दो दिन आप रिवीजन के लिए भी रखते हैं, तो आप पांच छह महीने में उस स्तर पे होते हैं जहां पे आपको होना चाहिए। और तब आप में एक आत्मविश्वास डेवलप होता है, क्योंकि जब कुछ गेन करेंगे तब तो आत्मविश्वास बढ़ेगा और यही आत्मविश्वास जो है वो आपको कंटिन्यूटी देगा। आप उबेंगे नहीं, आपको मोटिवेशनल स्पीच सुनने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद अपने आप मोटिवेट होते रहेंगे। रोज मोटिवेशनल स्पीच को सुनकर कहेंगे कि नहीं हम थोड़ा मोटिवेट होंगे और ias निकाल लेंगे। भला जिसकी ये आदत पड़ गई कि नहीं मोटिवेशन सुनेगा और मेहनत करेगा और ias निकालेगा, कभी ias नहीं निकालेगा, क्योंकि वो सेल्फ मोटिवेटेड है ही नहीं। और सेल्फ मोटिवेटेड होने के लिए जरूरी है कि हमारे जो काम करने का प्लान है वो बहुत कायदे का होना चाहिए, जो आपको एनर्जी देता है, और यही एनर्जी आपको सेल्फ मोटिवेट करता है। ये ज्यादा जरूरी है। कभी-कभी स्टूडेंट ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई क्या हमको तैयारी करनी चाहिए। गार्जियन भी ऐसे प्रश्न करते रहते हैं कि भाई हमारा बच्चे का टेंथ क्लास तक बहुत अच्छी पढ़ाई नहीं हुई, ट्वेल्थ क्लास तक में ध्यान नहीं दिया, तो क्या उसको तैयारी करना चाहिए? कहने का मतलब है, दो मुद्दा पे हम लोगों ने चर्चा किया, कब प्रारंभ करें और कैसे पढ़ाई करें, है ना। तीसरा जो मुद्दा बार-बार आता रहता है वो क्या है, ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी किसे करनी चाहिए।
एक बात मैं बिल्कुल स्पष्ट कर दूं, चूंकि आप लोग लगातार यूट्यूब पे वीडियो सुनते रहते हो और आप लोगों को जो कंफर्ट जोन की बात करता है वो आपको बड़ा अच्छा लगता है। पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखें, आपको बड़ा अच्छा लगता है। सात दिन का मैराथन हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन लड़ जाएगा, आपको बड़ा अच्छा लगता है। लगता है अरे वाह क्या कमाल का इंसान है। अरे ऐसा मैराथन उस सात सौ दिन लेगा तो भी रिजल्ट नहीं होगा, क्योंकि सब्जेक्ट के बारे में जानकारी ही नहीं है तो उस मैराथन से होगा क्या, कोई चांस नहीं बनता है। मुगालते में जीने की आदत नहीं डालनी है। एक बात तो मानकर चलिए कि कंफर्ट जोन में रहकर आप निकाल ही नहीं सकते, क्योंकि जैसे ही आप कंफर्ट जोन में आते हैं ना, आप ऐसे सोचिए ना कि आज अगर आपका क्लास और आपके दिमाग में आज आए कि आज तो पांच मिनट लेट हो गया, आज छोड़ो कल जाते हैं, फिर आपका दिमाग यह भी कहता है कि आज जरूरी चीज होना है, जाना चाहिए। लेकिन एक बार चूंकि दिमाग में यह बात आ गई कि आज छोड़ो, ये छोड़ो इतना प्रभावी हो जाता है कि दिमागी तौर पे आप आलसी हो जाते हैं, नहीं छोड़ो अब कल ही जाएंगे। निगेटिव चीजें ज्यादा हमें प्रभावित करती हैं, नहीं तो ऐसी चीजों को अगर दिमाग में डालेंगे ना तो आपको लगेगा कि हम कंफर्ट जोन में रह के सिविल सर्विसेज निकाल लेंगे, पीसीएस निकाल लेंगे, जो कभी होना ही नहीं है, क्योंकि आप अकेले कंपटीटर है ही नहीं। कश्मीर से कन्याकुमारी तक कंपटीटर भरा पड़ा हुआ है, उसमें आपको अगर अच्छा करना है तो आपकी कुछ आदतें भी अच्छी होनी चाहिए, आपके कार्य करने का तरीका भी बेहतर होना चाहिए और आपके सोच का दायरा भी बड़ा होना चाहिए। कम मेहनत में बड़ी सफलता आज तक मिली ही नहीं है, तो संजोग की बात है। अब खुदा ही मेहरबान हो जाए तो बात ही अलग है। कहा जाता है खुदा मेहरबान तो गधा पहलवान। अब भगवान ही आपके प्रति श्रद्धा रखे और आपको सफलता मिल जाए तो बात अलग है, लेकिन 99% क्या 99.9% लोग जो है उस पर भगवान श्रद्धा नहीं रखता है कि हम भगवान से मांगे और भगवान दे दिया। नहीं, भगवान जानता है कि इसको हर चीज दे के भेजे, आंख नाक कान ब्रेन सब दे के भेजे ही निकाल लेगा। इसलिए संजोग से कुछ भी नहीं होना है, जो भी होना है आपके मेहनत के बलबूते होना है। इसलिए कंफर्ट जोन में रहकर तैयारी करेंगे और सोचेंगे मेरा हो जाए, नहीं होगा, कोई चांस नहीं, आपको मेहनत तो करना ही है। तो यह मुद्दा बार बार उठता है, किसे तैयारी करनी चाहिए। अब कोई स्टूडेंट का टेंथ क्लास तक बेसिक ही अच्छा नहीं है, ट्वेल्थ क्लास तक बेसिक ही अच्छा नहीं है, जबकि आप लोग सिलेबस को देखते हैं, सिविल सर्विसेज का सिलेबस, पीसीएस का सिलेबस, साइंस की तुलना में मानविकी विषयों का एरिया काफी बड़ा है। वैसी स्थिति में अगर बेसिक कमजोर है तो फिर कैसे सिविल सर्विसेज कर सकते हैं? कोई चांस ही नहीं बनता है, विषय वस्तु की समझ ही नहीं हो। और तब हम पढ़ेंगे डीडी बासु, तब पढ़ेंगे हम लक्ष्मीकांत, या पढ़ेंगे बिपिन चंद्र, दिमाग एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, इसलिए कि उसमें कभी इंटरेस्ट क्रिएट ही नहीं हुआ है।
लेकिन एक बात तो जरूर मानेंगे, ऐसे कई स्टूडेंट जिनकी स्थिति काफी बेहतर नहीं थी, बहुत ही सामान्य कैटेगरी में थे, लेकिन मेहनत करके अपने आप को उस लायक बनाया और सफलता दी। कहने का मतलब है ये एग्जामिनेशन टाइम मांगता है, ये एग्जामिनेशन एक टेम्पो मांगता है, रेगुलरिटी मांगता है और मांगता है अबाउट 6 से 8 घंटा की तैयारी रेगुलर। मैं 12-13 घंटे की बात नहीं कर रहा हूं, चूंकि ब्रेन है 12-13 घंटे की आवश्यकता नहीं, लेकिन 6 घंटा 8 घंटा रेगुलर अगर मेहनत करने की क्षमता है और बंदे में डेडिकेशन है खुद के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, तो वैसी स्थिति में कोई भी स्टूडेंट तैयारी के लिए सोच सकता है। तब सबसे पहले उसको बेसिक स्तर पे अपने आप को मजबूत करना होगा। तब फिर चुटका टाइप या गाइड टाइप किताब पढ़ के वो कहेगा कि हम सिविल सर्विसेज निकाल लेंगे, नहीं। तब उसे सबसे पहले बेसिक स्तर पे मेहनत करना होगा, 6 से 12 के एनसीईआरटी पे कमांड करना होगा पूरे डेडिकेशन के साथ, समझ को विकसित करना होगा, और तब आगे एडवांस स्तर पे अगर वो तैयारी करता है तो वो निकाल सकता है। तो जो जिस बंदे में कंटिन्यूटी है, जो एक टेम्पो में सतत मेहनत कर सकता है, जिसमें 6 से 8 घंटा लगातार मेहनत करने की कुवत है, और जो अपने लक्ष्य के प्रति ईमानदार है कि वो खुद का ट्रांसफॉर्मेशन करेगा ही करेगा, तब उसमें निकालने की संभावना है, वो कुछ भी कर सकता है, निकाल सकता है। अन्यथा अगर बेसिक भी बेहतर नहीं है और ये तमाम क्षमताएं भी अगर नहीं है, वैसी स्थिति में अगर वो कहता है कि नहीं हम सिविल सर्विसेज देंगे या पीसीएस निकालेंगे, चांस कम बनता है। मैं नहीं बोलने वाला तो कोई होता नहीं हूं, लेकिन ऐसी स्थिति में बहुत मशक्कत है, लगभग नहीं की गुंजाइश ही ज्यादा है, क्योंकि ये चीजें होनी चाहिए और मैं क्या, आपको भी इस बात की जानकारी है। तो ये तो है कि भाई किसी तैयारी करनी चाहिए। चौथी बात जो बार-बार आती है, क्या क्या पढ़ें, ये बार-बार स्टूडेंट पूछते हैं क्या पढ़ें, जबकि वो जानते हैं टीचर से कहीं ज्यादा स्टूडेंट को किताब के बारे में नॉलेज है, किताब के राइटर के बारे में नॉलेज है, भले उस किताब को उन्होंने पढ़ा हो या नहीं पढ़ा हो। 6 से लेकर 12th तक के एनसीईआरटी को पढ़ लेना चाहिए, एकदम जुबान पे रटा हुआ है। लेकिन कैसे पढ़ना चाहिए? क्या एनसीईआरटी बैच को लेकर क्लास करना चाहिए? अब पता चलता है एनसीईआरटी बैच में पढ़ेंगे, पहले छठा से ट्वेल्थ तक का क्लास करेंगे। अरे सेल्फ स्टडी एक बार करो यार, कुछ तो अपने ब्रेन को भी कुछ ऊर्जा मतलब इन मतलब काम दो कि उसका भी अपनी उसकी भी अपनी क्षमता बढ़े। क्योंकि अब जिस उम्र में आप हैं, आप छठा क्लास, सातवां क्लास, आठवां क्लास के एनसीईआरटी के किसी भी विषय को समझने में सक्षम हैं। सिर्फ 6 घंटा 8 घंटा रूम में बैठने की जरूरत है।
इसलिए क्या पढ़े, तो पहला अगर हमारा बेसिक अच्छा नहीं है तो वैसी स्थिति में सिक्स से लेकर ट्वेल्थ क्लास के एनसीईआरटी को सब्जेक्ट वाइज सबसे पहले छह महीना आठ महीना टाइम देके पूरा करेंगे और तब एडवांस स्तर पे कुछ पुस्तकों को पढ़ेंगे, पेपर पढ़ेंगे, मैगजीन पढ़ेंगे। ये नहीं कि गाइड से शुरू कर देंगे, एनसीईआरटी के सिनॉप्सिस को पढ़ लेंगे, नहीं। मैं पहले ही बोला कंफर्ट जोन में तैयारी नहीं होती है और आप कभी गलती से इस मुगालते में नहीं रहिए कि कंफर्ट जोन में हम मेहनत करेंगे, सिनॉप्सिस रट जाएंगे, बनेगा। क्योंकि क्वेश्चन दिन प्रतिदिन बेहतर होता जा रहा है और सिर्फ आप पीटी के लिए नहीं है, पीटी के बाद आपको मेंस भी देना है। जब आप पीटी की तैयारी करते हैं तो पीटी में आप समग्र अध्ययन करते हैं, आप इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं, कंसेप्ट के स्तर पे अपने आप को मजबूत करते हैं। जस्ट मेंस में सब्जेक्ट बदलता नहीं है, जीएस में वो पार्ट रह जाता है, लेकिन तब क्या होता है, गहराई से आप पढ़ते हैं और तब उस विषय वस्तु के व्यवहारिक पक्ष को जानने का, समझने की कोशिश करते हैं, अपने विजन को डेवलप करते हैं। और वही जब इंटरव्यू में आप आते हैं तो वो उसका एप्लीकेशन पार्ट होता है, आप उसको प्रेजेंट करते हैं वैचारिक स्तर पे। तो तीनों कहीं ना कहीं क्या है, एक तरह से रिलेटेड है, जुड़ा हुआ है। जब तीनों जुड़ा हुआ है तो फिर पीटी की तैयारी छुटका टाइप क्यों, पीटी की तैयारी गाइड से क्यों, अपने बेसिक की तैयारी गाइड से क्यों? तो जब भी हम तैयारी करेंगे तो हर वक्त मानक पुस्तक का ही इस्तेमाल करें, एनसीईआरटी का इस्तेमाल करें। मानक पुस्तक जो जीएस का है, डीडी बासु है, लक्ष्मीकांत है, स्पेक्ट्रम है, बिपिन चंद्र की किताब है, ठीक है, ऐसे तमाम पुस्तकों का इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए विषय विशेषज्ञ से पूछेंगे, जो आपका सब्जेक्ट है वो बताएंगे कि भाई किस विषय को किस मतलब की बुक से पढ़ना चाहिए, कौन से राइटर बेहतर है, ठीक है। इसलिए जब भी पढ़ें कोशिश करें मानक पुस्तकों से पढ़ें, और जब भी पढ़ें तो कॉपी कलम के साथ हम लिखने का प्रैक्टिस करें। लिखते लिखते धीरे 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 क्या होता है कि आपके दिमाग में क्वेश्चन की समझ हो जाती है, आप क्वेश्चन को समझते हैं, बेहतर आंसर का फॉर्मेटिंग करने की आदत हो जाती है। ऐसे करके दिन प्रतिदिन आप अच्छा करते हैं। जिस काम में आज दस घंटा लगता है, कल उसी काम को करने में आपको एक से डेढ़ घंटा लगेगा। यह मैच्योरिटी आपको हासिल करनी है। इसलिए क्या पढ़ें तो हर वक्त ध्यान रखना है कि मानक पुस्तकों को ही पढ़ना है। ये नहीं कि हम गाइड का इस्तेमाल कर लें, भाई ये पढ़े थे तो इतना क्वेश्चन लड़ गया था, अमुक आदमी ने कहा पढ़ना शुरू कर दिए। तो मार्केट में तो आज के डेट में गलती से आप खाली कह दीजिए कि भाई हमारे चाचा जी को शुगर का प्रॉब्लम है, एक हजार बंदा शुगर का दवाई बता देगा। इसके लिए डॉक्टर होने की जरूरत है नहीं। ठीक वैसे ही आप कैसे तैयारी करें, इसके लिए किसी एक्सपर्ट के पास जाने की जरूरत नहीं, खाली आप जुबान खोलिए, आपको यहां बताने वालों की भीड़ लग जाएगी।
और आपको लगेगा ये भी अच्छा बोल रहा है, ये भी अच्छा बोल रहा है, तो ऐसे तो काम चलेगा नहीं। कंटेंट तो ढेर सारा अवेलेबल है, तो उस कंटेंट से हमारा क्या, आपको क्या फायदा है? कंटेंट्स को पढ़ के नॉलेज भी गेन कर लिए तो क्या फायदा है, जब तक कि मैच्योरिटी नहीं आई, जब तक कि परफेक्शन नहीं आया उस पर। तो आपको उस सब्जेक्ट मैटर पे परफेक्शन भी लाना है, आपको मैच्योरिटी गेन करनी है, तब आपको निकालना है। तो वैसे स्थिति में एक छोटी तपश्चर्या ही है। कई बुरी आदतों से बचने की जरूरत है, पढ़ाई करने की जरूरत है। पढ़ाई के टाइम में फुल कंसंट्रेशन की जरूरत है। ये नहीं कि उस वक्त भी मोबाइल हाथ में है, अपना देख रहे हैं, गाना सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं। दोनों एक साथ नहीं हो सकता है, दोनों को अलग-अलग करना पड़ेगा। कुछ घंटे के लिए मोबाइल से अपने संपर्क को तोड़ने की आदत डालनी पड़ेगी। हर हाल में, चाहे दुनिया इधर जाए या उधर जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये मेरा टाइम है, इस टाइम के प्रति आप ईमानदारी से अगर निष्ठावान हैं, आप कर सकते हैं। तब उसके बाद एक क्वेश्चन जो बार-बार बनता है, तब जो लोग पूछते हैं वो क्या पूछते हैं कोचिंग के बारे में, कि कोचिंग की क्या प्रासंगिकता है इसमें, सिविल सर्विसेज की तैयारी में कोचिंग की क्या महत्ता, कोचिंग की क्या प्रासंगिकता। अब इस मुद्दे पे मैं एक छोटी सी बात करना चाहूंगा। सबसे पहले तो आपका सेल्फ स्टडी होना चाहिए, ताकि आप कोचिंग और कोचिंग के शिक्षक जो आपको पढ़ाने वाले हैं, आपको ये समझ में आ जाए भाई कि नहीं, हम जहां जिसको चुन रहे हैं वह पॉजिटिव है। सिर्फ भीड़ के आधार पर अगर चुन रहे हैं तो आप क्वालिटी के साथ समझौता कर रहे हैं, क्योंकि भीड़ वहीं बनती है जहां अफवाह सर चढ़कर बोलता है। तो वैसी स्थिति में आपको कायदे से, अपने विवेक से सोचने की जरूरत है। यूट्यूब पे भी अगर आप किसी को सुनते हैं, किसी को फॉलो करते हैं, तो वैसी स्थिति में जरूरी है कि उस विषय वस्तु पे आपकी जानकारी हो जिस विषय वस्तु को आप सुन रहे हैं, उस सब्जेक्ट मैटर से जुड़े क्वेश्चन की आपको समझ हो जिसे आप सुन रहे हैं, तब आपको यह लगेगा कि जो आप टाइम दे रहे हैं वह पॉजिटिव दे रहे हैं या नेगेटिव दे रहे हैं। और कोचिंग इंस्टीट्यूट की क्या महत्ता है, मैं एक सामान्य कहानी के जरिए इसको व्यक्त करना चाहूंगा। एक बुक में मैं पढ़ रहा था कि अरब का दरबार लगा हुआ था और अरब का सुल्तान सामने सभासद ढेर सारे बैठे हुए थे, जिसमें मंत्री, महामंत्री और जो होते हैं कलाकार, कवि सभी मौजूद हुआ करते थे। उसी वक्त यूनान के कुछ चित्रकार आए और सुल्तान से कहा, भाई कि हमें मौका दें, हम बहुत बेहतर चित्रकारी करते हैं, हमारी उम्दा चित्रकारी को देखकर आप खुश हो जाएंगे।
तो अरब के दरबार में बैठा चित्रकार प्रतिक्रिया व्यक्त किया, जब इतने अच्छे अच्छे चित्रकार यहां मौजूद हैं तो फिर इस चित्रकार को प्रश्रय देने की क्या जरूरत। लेकिन सुल्तान के मन में तो कौतूहल पैदा हो चुका था। कहा कि चलो देख ही लेते हैं कि तुम्हारी क्या चित्रकारी है, इनकी क्या चित्रकारी है, इनकी चित्रकारी की क्या खासियत है, एक प्रतिस्पर्धा ही हो जाए। तो एक बड़ा सा हॉल, बड़े से हॉल का दो दीवार, एक दीवार अरब के चित्रकारों को दे दिया गया, दूसरा दीवार यूनान के चित्रकारों को दे दिया गया और कहा गया भाई एक महीने का टाइम है, आप चित्रकारियां कीजिए। एक महीने के टाइम के बाद जो एक डेट फिक्स किया गया उस दिन प्रदर्शन हो जाए, देखा जाए किसकी चित्रकारी बेहतर है। ऐसा ही हुआ। अरब के चित्रकार ने उस दीवार पे पर्दा लगाया, पेंट, कूची, ब्रश लेकर पहुंच गए, पर्दा के पीछे चित्रकारी करने लगे। लोगों ने देखा बड़ा मेहनत कर रहे हैं, कुछ उम्दा ही होगा। दूसरी ओर यूनानी चित्रकार ने भी एक दीवार पे, सामने वाले दीवार पे पर्दा लगाया, लेकिन बगैर कूची के, बगैर पेंट के पहुंचते थे। पता नहीं पर्दा के पीछे क्या करते थे। लोगों के दिमाग में फिर कौतूहल, ये कर क्या रहा है भाई, ये ना कूची लेकर जाता है ना पेंट लेकर जाता है, लेकिन पर्दा के पीछे तो आठ दस घंटा कुछ ना कुछ करता रहता है, ये कर क्या रहा है। ऐसे ही धीरे धीरे एक महीना बीत गया और जब एक महीने के बाद एक फिक्स डेट आया जिस दिन चित्र का प्रदर्शन होना था, लोग जमा हो गए, सुल्तान भी पहुंच गए, सभासद भी आ गए। सबसे पहले अरब चित्रकारों की चित्रकारी को देखा गया। जब पर्दा हटा तो बड़ा बेजोड़ चित्रकारी, उम्दा चित्रकारी, प्रकृति का चित्रण, मानव का चित्रण, पशु पक्षी का चित्रण, ऐसा कि जिसमें जीवंतता भी थी, गतिशीलता भी थी। लगता था अभी पक्षी निकल जाएंगे, अभी पशु बोल पड़ेंगे। इस प्रकार का भाव उभर कर सामने आया। काफी तालियां बजी, प्रोत्साहन मिला उन कलाकारों की, भाई क्या आपने बखूबी कलाकारी की है। अब बारी आई यूनानी चित्रकारों की, तो उधर का पर्दा हटा। जब पर्दा हटा तो आश्चर्य की बात थी कि अरबी चित्रकारों ने जो चित्र बनाए थे उससे कहीं बेहतर चित्रकारी यूनानी चित्रकारों की दीवारों पे दिख रही थी। सेम वही चित्रकारी, लेकिन उससे कहीं ज्यादा उम्दा। सुल्तान ने पूछा, भाई ऐसा हुआ कैसे, आपने किया क्या? आप तो पेंट भी नहीं ले गए, आप तो कूची भी नहीं ले गए, ब्रश भी नहीं ले गए, आपने किया क्या? यूनानी चित्रकारों ने कहा, भाई ये प्रकृति तो सभी कुदरत की देन है, ये तो परमात्मा की देन है जिन्होंने इन्हें जीव दिया है, इन्हें जीवन दिया है, इन्हें बनाया है। हम इन्हें बनाने वाले कौन होते हैं? हमने तो सिर्फ पॉलिश किया है, चमकाया है, तराशा है, मांजा है इसको। यानी उन्होंने एक महीने तक दीवार को सिर्फ पॉलिश ही किया, रगड़ा, चमक दी। परिणाम क्या हुआ? इधर का जो चित्र था इधर काफी उम्दा तरीके से उभर कर सामने आ गया। जस्ट लाइक कोचिंग का यही काम होता है।
बेहतर टीचर का भी यही काम होता है, जो विषय वस्तु को इंटरेस्टिंग बना दे, जो आपके ब्रेन तक विषय वस्तु को लेकर पहुंचे, आपको ट्रेंड करे और आपसे मेहनत करा दे। यही कोचिंग का वैल्यू होता है। बशर्ते वो कोचिंग सही है, बशर्ते पढ़ाने वाला टीचर सही है। यही भूमिका अपने आप में बहुत बड़ी होती है जो आपको सफलता तक पहुंचा देती है। बाकी तो सारा चीज आप में है ही। आपने सोचा एग्जामिनेशन के लिए, आप मेहनत करते हैं तो आप में डेडिकेशन है, आप में समझ है, अपने लक्ष्य के प्रति ईमानदारी है, ये तो आप में है। तो सिर्फ ये कंटिन्यू हो, विषय वस्तु इंटरेस्टिंग लगे, आपको विषय वस्तु से जोड़कर रखने की कोशिश, उस पर प्रैक्टिस करवाने की कोशिश ही कौन करता है? कोचिंग करता है। यही इसकी भूमिका है। Thank you.